आज जहां देश के खुद को आम आदमी कहने वाले नेता अपनी शादी में लाखों करोड़ों रुपए खर्च कर देते हैं, जो बॉलीवुड के सितारे हैं, जो स्टार्स हैं, उनके रंग भी फीके पड़ जाते हैं उनकी शादियों के अंदर आप ये माहौल देखेंगे। लेकिन इस देश के अंदर ये जानकर के आपको आश्चर्य होगा कि ऐसे भी नेता हुए हैं जिन्होंने अपना जीवन का एक एक पल खपा दिया इस देश की सेवा के लिए और अपने जीवन में क्या पाया, एक फटा हुआ कुर्ता, टूटी हुई चप्पल और खुले हुए बार के साथ में एक इंच तक की अपनी न पैतृक घर के अंदर ज़मीन खरीद पाए, न पटना से विकसित शहर के अंदर एक इंच ज़मीन खरीद पाए। दरअसल हम जिन महान व्यक्तित्व के बारे में बात,
बिहार के poor cm karpoori Thakur एक।
शाह ने karpoori Thakur को Bharat Ratna देने पर कहा, karpoori Thakur.
सौवीं जयंती karpoori Thakur को Bharat Ratna सम्मान मरणोपरांत Bharat Ratna देने का ऐलान किया गया है। बिहार के।
हाल ही में भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री Narendra Modi ने Bharat Ratna से सम्मानित करने की घोषणा की है।
नायक karpoori Thakur जी को Bharat Ratna देने का।
दरअसल उनको बारे में मेरे मेरे को ये नाम सुन करके इनके बारे में जानने की आश्चर्यचकित हुआ, तो मैंने जब उनके बारे में पढ़ा तो मेरी आंखों से आंसू आ गए। दरअसल आप भी सुनेंगे तो आप भी आश्चर्यचकित हो जाएंगे कि ऐसे भी नेता इस बिहार की धरती पर जन्म लिया है जिनके सर्वोच्च बलिदान की वजह से आज हमको सामाजिक न्याय में भागीदारी और इतने बड़े बिहार के अंदर जो जातियों का संघर्ष चला है उसके अंदर जो अति पिछड़ी जाति और पिछड़ी जातियों का जो आज भागीदारी देखते हैं और जो बिहार की लोकल पार्टी आरएलडी हो चाहे जदयू हो और कई सारी पार्टियां उन्हीं की एक मूवमेंट की वजह से पनप के आई हैं। दरअसल जो हम karpoori Thakur जिनको जननायक की उपाधि से जाना जाता है, उनके वो एक शिक्षक थे, महान स्वतंत्रता सेनानी। दरअसल स्वतंत्रता सेनानी 1940 में पटना यूनिवर्सिटी से मैट्रिक डिवीज़न की सेकंड डिवीज़न से पास करते हैं। वहीं पे 1942 के अंदर पूरे देश के अंदर भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था। गांधी जी के आह्वान पे वो यूं देखते हैं न त्यों देखते हैं, कूद पड़ते हैं देश की आज़ादी के लिए अपने सर्वोच्च न्योछावर करके। उनको प्राप्त क्या होता है कि 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लेने की वजह से उनको 26 महीने के लिए जेल में डाल दिया जाता है भागलपुर के अंदर। जब 1945 में वो जेल से छूट करके आते हैं तो 1947 में आचार्य नरेंद्र देव और राम मनोहर लोहिया के साथ में मिलकर के उनके एक आंदोलन चल रहा था समाजवादियों को, उनमें मिलकर के बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेने लगते हैं। न अपने परिवार की तरफ देख देखते हैं जहां उनके पिताजी ने उस जिम्मेदारी के साथ में भेजा था कि एक बेटा अच्छी तरह से पढ़ेगा और अपनी जेब खर्च निकाल करके। उनके पिताजी कोई बड़े धनवान नहीं थे, उनके पिताजी एक साधारण से किसान थे और नाई जाति से बिलोंग करते थे। इसी वजह से पूरे गांव के अंदर बाल काटा करते थे, जिससे उनकी रोजी रोटी का गुजारा चलता था। जो बा, बाल काटा करते थे वहीं पे बिहार के अंदर उस वक्त पे ऐसा स्ट्रक्चर, ऐसा समाज के अंदर ऐसा आधारभूत संरचना बनी हुई थी कि जिन लोगों के बाल काटा करते थे उनमें कुछ अनाज मिल जाता, उनके घर का खर्चा चल जाता था। लेकिन उन्होंने अपने परिवार की, इस देश की सेवा को परिवार की सेवा से बढ़कर के समझा और आज सौ बावन में वो पहली बार बिहार बिहार की विधानसभा के लिए इलेक्ट इलेक्ट किए जाते हैं और इस बहुमत के लिए वो पूरी बिहार की जनता को अपना सर्वोच्च यहीं से अपनी आगे ज़िंदगी की आगामी लड़ाई के लिए वो अपना कमर कस करके तैयार हो जाते हैं। उनको पता था कि संघर्ष काफ़ी बड़े आएंगे, लेकिन इतने बेदाग नेता, इतने ईमानदार नेता जिनके बारे में जान करके आप भी आश्चर्य हो जाएंगे। लेकिन दरअसल जब वो बिहार के मुख्यमंत्री थे तो उनके बहनों यानी कि उनकी सिस्टर्स के पति, उनकी सिस्टर के पति उनके पास में आते हैं कि सीएम साहब मुझको एक जॉब दिलवा दीजिए। वो कहते हैं थोड़ी देर में इस बात को सुनकर के वो मायूस हो जाते हैं और सोचने लगते हैं कि जरा इस बिहार की स्थिति और इस देश की जनता की स्थिति क्या है कि लोगों के पास में नौकरी नहीं है। लेकिन वही अफसोस से सोचते उनको अन्याय नहीं कर सकते थे, सीएम के पद पे उनके अपने चरित्र पर दाग नहीं लगा सकते थे, इसलिए अपनी जेब के फटे कुर्ते से पचास रुपये निकाल करके उनको देखते हैं कि ये लीजिए और उस तरह और कैंची खरीद करके अपने पुश्तैनी काम को कीजिए, यहाँ नौकरी नहीं मिलेगी। 1967 में बिहार के अंदर आम चुनाव होते हैं जो संयुक्त समाजवादी दल की बड़ी ताकत के रूप में उभर करके आती है। ये पार्टी के प्रमुख नेता नेता प्रतिपक्ष के रूप में karpoori Thakur को चुना जाता है। 1970 में वो बिहार के Chief Minister बन जाते हैं। पे उनकी एक घटना घटती है उनके परिवार के साथ में। जब उनके पिताजी की तबीयत बिगड़ने लगती है तो जो सामंत जमींदार थे, जो तथाकथित जो भू अधिपति जमींदार थे, उन्होंने अपने पिताजी को अपने यहाँ पर काम करने के लिए बुलाते हैं। लेकिन जब उनकी तबीयत खराब होने की वजह से वो मना करने लगते हैं तो उनको कुछ गुंडे लठैत भेज करके उनको जबरन घर से पकड़ के लाने की कोशिश करते हैं। तभी वहाँ के तत्कालीन डीएम को पता चलता है कि सीएम के पिताजी को इस तरह से प्रताड़ित किया जा रहा है, तो वो वहाँ पर जाकर के तुरंत एक्शन लेते हैं और जो गुंडे भेजे गए थे उनको गिरफ्तार कर लेते हैं। ये बात जब karpoori Thakur को पता चलती है तो वो उन जो पकड़े गिरफ्तार किए गए लोग होते हैं उनको तुरंत छुड़वा देते हैं। ये कहते हैं कि एक सीएम का पिता होने की वजह से उनको एक अलग स्पेशल ट्रीटमेंट न दिया जाए, लेकिन इस जाति के नाम पर, जाति और धर्म के नाम पर इस राज्य के अंदर कई सारे पिछड़े ऐसे लोगों को दबाया जा रहा है, कुचला जा रहा है, उनको उनके साथ में अन्याय होता है और उनको उनको आप ठीक कीजिए इस व्यवस्था। वहीं 1973 से 1977 में जयप्रकाश नारायण के नेतृत्व में बिहार के अंदर संपूर्ण क्रांति नाम का एक आंदोलन चलता है। वो अपना वहीं पे पूरी तरह से उसमें जुड़ जाती है, क्योंकि उनके राजनीतिक गुरु जयप्रकाश नारायण और राम मनोहर लोहिया ही थे। 1977 में वो बिहार के समस्तीपुर से बिहार के समस्तीपुर से लोकसभा के लिए निर्वाचित होते हैं, लेकिन उसको ठुकरा करके 20 जून 20 जून 1977 को बिहार के दोबारा से मुख्यमंत्री बन जाते हैं। मुख्यमंत्री बनते ही उन्होंने अपनी कुछ एजेंट पे काम करना स्टार्ट कर दिया, जिनकी वजह से आज उनके अच्छे कामों की वजह से उनको Bharat Ratna मिल रहा है। उनमें से प्रमुख काम उनके ये है कि जो अति पिछड़ी जाति है उनका ध्रुवीकरण। दरअसल उन्होंने ये कहा कि जो पिछड़ी जातियां हैं, जो ओबीसी है बिहार के अंदर, उसकी जनसंख्या दो तिहाई है। लेकिन उस समय पर सामाजिक सामाजिक संरचना कुछ इस तरह की बनी हुई थी कि जो पिछड़ी, जो उच्च जातियां थी, जो सवर्ण लोग थे, जो कांग्रेस के अंदर कहने को तो देश आज़ाद हो गया था, लेकिन कांग्रेस पार्टी के अंदर उन्हीं का वर्चस्व चलता था। चाहे कांग्रेस की, चाहे बिहार से लोकसभा की जाने वाली सीटें हों, चाहे बिहार विधानसभा के अंदर, लेकिन कांग्रेस उन्हीं लोगों को टिकट देती थी जो जाति में उच्च जाति के हुआ करते थे, उन्हीं के पास में पैसे के जमींदार बड़े बड़े हुआ करते थे। वो नहीं चाहते थे कि सामाजिक न्याय हो, सभी को बिहार के अंदर से गरीबी दूर हो। लेकिन इसी को दूर करने के लिए जब बिहार में karpoori Thakur के नेतृत्व में जब वो मुख्यमंत्री बनती हैं, जनता दल की 1977 में पहली बार सरकार बनती है गैर कांग्रेसी, तो वो इसी को ठीक करना चाहते थे, इस सामाजिक दूरियों को कम करना चाहते थे। लेकिन इसी के लिए उन्होंने काम करना स्टार्ट कर दिया। इसी के लिए उन्होंने सबसे बड़ा फैक्टर देखा कि दो तिहाई आबादी ओबीसी की है, अन्य पिछड़ा जातियों की। दरअसल उन्होंने ओबीसी के अंदर भी एक जाति निकाली, अति पिछड़ा, अति पिछड़ी जाति, जो दरअसल उन्होंने एक मुंगेरी लाल कमीशन की रिपोर्ट को बिहार के अंदर लागू करने की बात की। जब पूरे देश के अंदर ओबीसी के लिए भी कोई भी आरक्षण नहीं था, उससे पहले karpoori Thakur ये सब करने लग रहे थे। दरअसल मुंगेरी लाल के 26 परसेंट के आरक्षण की बात की गई थी ओबीसी के अंदर, और उसमें से 8 या 10 परसेंट वो अति पिछड़े जातियों को ओबीसी आरक्षण के अंदर भी आरक्षण देने की बात कर रहे थे। उसी वक्त में जब उनकी सरकार के ही कुछ विधायक जो स्वर्ण जातियों से आते थे और कुछ दबंग नेताओं ने उनका विरोध किया, तो उन्होंने इस आरक्षण को घटा करके 20 परसेंट करना पड़ा और 12 परसेंट ओबीसी के लिए और आठ परसेंट एम बी सी के मोस्ट बैकवर्ड कास्ट के लिए करना पड़ा। दरअसल उन्होंने ये लागू करते ही वो बिहार के एक बहुचर्चित और नेता बन जाते हैं। उनकी ख्याति दूर दूर तक फैलने लगती है और ओबीसी के एक बड़े लीडर्स के रूप में उभर करके आते हैं।
जो युवा वर्ग हैं उन तक हम उनके जीवन के व्यक्तित्व के बारे में, उनके संघर्षों के बारे में, वो यहाँ तक सॉरी ये वहाँ तक जो कितने कष्ट से आए हैं। आज युवा वर्ग कहते हैं हम गरीब हैं, हम पिछड़े हैं, हम जाति से ये हैं, ये बाधा बहुत नहीं बन सकती है। उनके जीवन को अगर वो जानेंगे तो शायद इन सब चीज़ों से ऊपर उठेंगे वो, और ऊपर उठ के अपने लक्ष्य की ओर जाएंगे। हमारा मकसद सिर्फ।
उन्होंने किसान की फसलों के लिए, उनको किसान की फसल के उचित दाम मिले, उनके लिए कई सारे ऐसे रिफॉर्म्स किए, कई सारे ऐसे सुधार किए जिसकी वजह से किसानों को उचित रेट मिल सके। और उन्होंने हिंदी के हिंदी के प्रचार को प्रमोट किया और वो कहते थे, उनके कई सारे नारे बिल्कुल फेमस थे, उनका क्लियर विजन था। आज़ादी के समय पर वो कृष्णा टॉकीज़ के अंदर एक नारा दिया था उन्होंने। आज़ादी के समय पर, आज़ादी से पहले की लड़ाई लड़ रहे थे उस वक्त में उन्होंने कहा था कि अंग्रेज़ों अगर हिंदुस्तान की जनसंख्या इतनी है कि अंग्रेज़ों की अगर हम थूक दें तो उसमें डूब करके मर जाएंगे। उसके लिए उनको जुर्माना भी भरना पड़ा, उनको दंडित भी किया गया। लेकिन उन्हीं में से कई नारे उनके बहुत ही ज़्यादा फेमस थे। वो उनके नारे तो में नब्बे शोषित हैं, शोषितों ने ललकारा है, धन धरती और राजपाट में नब्बे भाग हमारा है। और दूसरा नारा था, अधिकार चाहो तो लड़ना सीखो, पग पग पे अड़ना सीखो, जीना है तो मरना सीखो। उनके बिहार के अंदर काफ़ी फेमस थी। उनके अंदर लोग एक दूसरे उनको अपने परिवार का सदस्य मानते थे, लोग उनसे कनेक्ट होते चले जाते थे, उनका वोट बैंक बढ़ता ही चला गया। जब ही तो वो उन्नीस सौ बावन में जब पहली बार विधान बिहार विधानसभा के लिए इलेक्ट हुए थे, उसके बाद में एक भी इलेक्शंस नहीं आ रही, इतनी पावर थी इस आदमी की। दरअसल इनके बारे में ये कहानियाँ सुनोगे तो आप भी रो दोगे। राम सेवक यादव, मधु लिमये उनके कुछ जो साथी थे जो उनके साथ में काम करते थे, लेकिन उन्हीं के कुछ चेले भी थे। उनके जो जो karpoori Thakur जिनके गुरु थे उनके नाम है lalu prasad yadav, नीतीश को nitish kumar और रामविलास पासवान और सुशील मोदी। दरअसल ये सब उन्हीं के चेले हैं karpoori Thakur के। लेकिन ये सब किस तरह से बंदरबाट करने लग रहे हैं बिहार के अंदर, आप भी नहीं ये बात आपसे छुपी है न मुझसे छुपी है, क्या होने लग रहा है, कितनी बुरी स्थिति है बिहार की, आप ये सोच भी नहीं सकते। जब वो बिहार के मुख्यमंत्री थे तो आज जो नेता होती हैं, बड़े बड़े नेताओं के करोड़ों लाखों करोड़ों के घोटाले में नाम उछाले जाते हैं, लेकिन वो एक ऐसे नेता थे जब उन्होंने उनकी बेटी की शादी करने के लिए उनको जब रांची के एक गांव में अपना दामाद देखने जाना था, लेकिन रांची जब बिहार का ही एक हिस्सा हुआ करता था तो वो सरकारी गाड़ी का न प्रयोग कर करके जब वो तत्कालीन मुख्यमंत्री थे टैक्सी से जाती है और अपनी बेटी का विवाह अपने गांव के अंदर संपूर्ण करते हैं, न अपने किसी भी कैबिनेट अपने मंत्रिमंडल के किसी भी सदस्य को न्योता नहीं देते हैं और जो अपने उनके ऊपर जो ऑफिसर्स थे उनको सख्त आदेश देते हैं कि यहाँ पर कोई भी हेलीकॉप्टर नहीं आना चाहिए मेरी अनुमति के बगैर। पूंजी जुटाई थी उसी में बेटी की शादी कर देते हैं, लेकिन कोई दिखावा नहीं। कोई एक बार की बात है जी, जनता दल जयप्रकाश नारायण के आवास पे जनता दल के देश देश के कोने से कई सारे लीडर्स आए हुए थे। उसी में से एक लीडर आए थे चंद्रशेखर चंद्रशेखर नानाजी देशमुख। जब वो आए थे तो जो तत्कालीन मुख्यमंत्री karpoori Thakur के फटे हुए कपड़े देखते हैं और कुर्ते देखते हैं और टूटी हुई चप्पल देखते हैं तो उनको रहम आ जाता है और लीडर्स के सामने अपनी झोली पसार करके और ये कह करके उनसे पैसा मांगना, चंदा इकट्ठा करना शुरू कर देते हैं कि मुख्यमंत्री के को कुर्ते के लिए ये चंदा में आप कुछ दान देंगे। उसमें कई सौ रुपये इकट्ठे हो जाते हैं, कई सारे लीडर्स उसमें चंदा देती हैं तो उनसे कहते हैं कि आप इन रुपये से केवल अपने लिए कुर्ता सिलवाइएगा, लेकिन वो उन रुपयों को भी सीएम के सीएम केयर फंड में डाल देते हैं, लेकिन अपने लिए कुर्ता नहीं सिलवाते। जब वो मरे थे तो उनके पास में न गांव के अंदर न पटना के अंदर एक इंच भी ज़मीन नहीं खरीदी थी। उनके संग में जो लीडर्स थे, उनके साथी थे, वो कहते थे आपका बाल बच्चा कहाँ रहेगा, कहाँ जाएगा, वो कहते थे गांव में रहेगा, लेकिन यहाँ नहीं, पूरे पूरे राज्य की इतनी बुरी स्थिति है, मैं इसको पहले ख़त्म करूँगा, उसके बाद मैं चैन की सांस लूँगा। जो उत्तर प्रदेश के एक कद्दावर नेता थे हेमवती नंदन बहुगुणा, वो बताते हैं कि देव देवीलाल जो हरियाणा के कद्दावर नेता, जो उनकी स्थिति देखी पटना के अंदर एक मीटिंग, जनता दल की मीटिंग के अंदर, तो उन्होंने कहा कि अपने मित्र हरियाणा के मित्र थे पटियाना के पटना के अंदर, उनसे कहा कि जब भी karpoori Thakur को कुछ रुपये दस पाँच हज़ार रुपये की ज़रूरत पड़े तो आप दे देना, मुझे बता देना, मैं उनको रीपे कर दूंगा तुमको। लेकिन जब वो बार बार उस अपने मित्र से पूछ रहे थे कि क्या उन्होंने पैसे मांगे हैं, लेकिन वो उनका जवाब ना में ही आता था, एक रुपया नहीं मांगे। जब ये जो उत्तर प्रदेश के नेता थे, जब उनके गांव में घूमने जाते हैं तो उनकी एक टूटे हुई झोंपड़ी को देख करके रो देते हैं। आपको कैसी लगी ये वीडियो, आप कमेंट सेक्शन में तो बताइए।